मुझे वीडियो इसलिए बनाना पड़ गया क्योंकि ये एक व्यक्ति है जिसने इसने अपना नाम रखा हुआ है Sudhir Bhartiya. अब ये Sudhir Bhartiya पता क्या कैप्शन देता है, मैं आपको यहाँ पर स्क्रीनशॉट के अंदर दिखाता हूँ, इसका स्क्रीनशॉट लेकर। ये बंदा कहता है just a few Khalistani can never break the fabric of our unity, a huge jatha of Sikh pilgrims at Ayodhya today. अब ये कहता है कि कुछ खालिस्तानी कभी भी हमारी एकता और अखंडता को नहीं तोड़ सकते, कि जो लोग अयोध्या के राम मंदिर के अंदर आ गए वो देशभक्त हैं, जो मंदिर के अंदर नहीं आए वो व्यक्ति देशभक्त नहीं है। सीधे सीधे ये सिखों को टारगेट कर रहा है। ये कहता है कि जो सिख मंदिर के अंदर आया है वो देशभक्त है, जो सिख मंदिर के अंदर आया वो हिंदू सिख एकता कहलाता है, लेकिन जो सिख मंदिर के अंदर नहीं आया वो हिंदू सिख एकता को भी नहीं मानता और वो खालिस्तानी है। भाई अब तुम इस प्रकार से बोलोगे तो हमें तुम्हारा विरोध करना पड़ेगा। मैं सीधा स्पष्ट शब्दों के अंदर आता हूं कि भाई देखो, हिंदू भाइयों को राम मंदिर की बहुत मुबारक है क्योंकि उनका एक महान तीर्थ स्थान बना है, लेकिन अभी मंदिर का उद्घाटन नहीं होना चाहिए था क्योंकि ये मंदिर संपूर्ण नहीं हुआ। प्रेम से हम बात समझाते हैं। दूसरी बात यह कि जो चारों शंकराचार्य हिंदू धर्म के, वो इस प्राण प्रतिष्ठा के अंदर नहीं आ रहे थे। गुरु ग्रंथ साहिब जी के अंदर यानी कि गुरबाणी के अंदर दोनों राम का जिक्र आता है। एक राम वो जो घट घट के अंदर है और एक राम वो जो राजा दशरथ का बेटा है। अब आप राजा दशरथ के बेटे को घट घट के राम के साथ जोड़ो तो आपकी मूर्खता है। गुरु गोबिंद सिंह जी हमें हुक्मनामों के अंदर अच्छी तरह से वर्जते हैं कि उनका कोई भी सिख किसी मंदिर के अंदर माथा टेकने नहीं जाएगा, किसी मस्जिद मस्जिद के अंदर अपनी नाक नहीं रगड़ेगा। जो सिख है वो केवल एक अकाल पुरख को पूजेगा। ऐसा सिख जो है वो सिख है। लेकिन यदि जो इस प्रकार से मंदिर मस्जिद, मेरे जैसे कभी वो अयोध्या के मंदिर में चलेगा, कभी देहरादून के मंदिर में चलेगा, वो सिख नहीं कहलाता भाई। अयोध्या के अंदर Namdhari संगत पहुंच गई है और उसी को लेके बहुत सारे लोग सिखों के ऊपर ये टारगेट कर रहे हैं कि जो सिख है वो खालिस्तानी है, जो यहाँ पर नहीं आए वो सारे के सारे खालिस्तानी है। भाई अब हम मंदिर के अंदर नहीं आते तो इससे हमारी देशभक्ति थोड़ा ना साबित होगी। हम सिख हैं, हम गुरुद्वारे जाएंगे, हम गुरु ग्रंथ साहिब जी को माथा टेकेंगे, हम गुरु गोविंद सिंह जी के हुक्मों के ऊपर चलेंगे। देवी देवता बहुत प्यारे, हम बहुत रिस्पेक्ट करते हैं हिंदू धर्म की। लेकिन ये Sudhir Bhartiya जैसे जो लोग हैं ना, और ऐसे ही कुछ लोग जो है वो गाय का जो गोबर रोज उसको खाते हैं चावल के साथ, गाय के गोबर को वो जाके उसका मिल्क शेक पीते हैं, मूत पीते हैं। इसलिए मुझे ये कड़वी बातें करनी पड़ रही है क्योंकि ये व्यक्ति एक्स के ऊपर जाकर एक पोस्ट डालता है कि ये ये जो Sudhir Bhartiya इसकी बात सुन लीजिए, क्या लिखता है, just a few Khalistani can never break the fabric of our unity, a huge jatha of Sikh pilgrims at Ayodhya today. ये कहता है कि सिखों का एक बहुत बड़ा जत्था यहाँ अयोध्या के अंदर आया हुआ है, अयोध्या के धार्मिक स्थान के ऊपर। ये कौन से कौन से सिख है? ये Namdhari सिख है। तो गोविंद सिंह जी ने नांदेड़ से जब हुक्मनामा भेजा था कि मेरा सिख केवल वही है जो साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी को माथा टेकेगा और देहधारी को गुरु अपना नहीं मानेगा। मैं ना कभू किशन बिशन त्याऊं। गुरु गोबिंद सिंह जी चौपाई साहिब की बाणी के अंदर ये चीज कहते हैं, ना मैं किशन को ध्याऊंगा ना बिशन को ध्याऊंगा, केवल एक अकाल पुरख को, केवल एक अकाल पुरख को याद करना है और किसी को नहीं याद करना है। ठीक है, यह भगवती का अर्थ इन्होंने बहुत बार बदला कि भगवती देवी है, नहीं भगवती भाई तलवार को बोला गया। इसका एक अलग वीडियो बहुत जल्दी मैं लाने वाला हूं आप सभी के लिए, उसको जरूर देखना। लेकिन ये Ayodhya Ram मंदिर के नाम के ऊपर तुम जो Sikho के साथ ये कर रहे हो ना, जो हाल आज गोबर आर्या का है ना, जिस प्रकार से वो गोबर आर्या टीवी के ऊपर बैठ के चिल्लाता था बार बार Sikho के खिलाफ, ठीक है ना, तुमने बार बार जिस प्रकार से Sikho को ये टारगेट करके कैप्शन डाली है ना, जिस प्रकार से तुमने ये कि जो सिख मंदिर के अंदर आ गए वो सिख है, जो सिख मंदिर के अंदर नहीं आए वो खालिस्तानी हो गया। हमें गुरु गोबिंद सिंह जी ने हुक्म दिया है कि उनका कोई भी सिख किसी मूर्ति की पूजा नहीं करेगा। तुम लोगों को समझ क्यों नहीं आता यार बार बार? जो सिख है वो वो मूर्ति की पूजा करे तो फिर वो सिख ही कैसा हो गया? जो मंदिर के अंदर गया वो सिख ही कहाँ से हो गया? सिख केवल वो है जो गुरुद्वारे में माथा टेकेगा, गुरुद्वारे के अंदर श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी को और किसी को नहीं, वो सिख होता है। वहां अयोध्या के राम मंदिर के अंदर इतना बड़ा महान कार्य चल रहा है, लेकिन ऐसे व्यक्ति, इस प्रकार के व्यक्ति लोगों के अंदर हमेशा नफरत फैलाते हैं। ये Sudhir Bhartiya, भारतीय नाम लिख लेने से क्या भारतीय हो जाएगा? Sikho ने तो कभी अपने नाम के पीछे नहीं लिखा भारतीय, लेकिन Sikho ने इस देश के लिए हमेशा सबसे ज्यादा कुर्बानियां दी हैं। तुम बता दो तुम्हारे कौन से खानदान ने, कौन से तुम्हारे समाज ने कितनी कुर्बानियां दी हैं इस देश के लिए, बताओ। हम तो लिस्ट लाकर तुमको गिनवा सकते हैं। देश की आजादी के बाद अगर 250 किलो सोना भी किसी ने दान में दिया तो वो Sikho ने दिया है। हमारी बहुत आस्था है राम मंदिर के लिए, लेकिन तुम जैसे लोग उस आस्था को साबित नहीं कर सकते हो। सिख हिंदू के साथ बहुत प्रेम करते हैं, लेकिन उन हिंदुओं के साथ नफरत भी करते हैं जो Sikho के विपरीत चलते हैं, जो Sikhi के विपरीत हैं, हम उनसे बहुत नफरत करते हैं। के हिसाब से कि भाई तुम अयोध्या के राम मंदिर में जाओगे तो तुम सिख होगे, तभी तुम्हारी भारत के प्रति एकता दिखाई देगी। इसी प्रकार से इन्होंने किसानी आंदोलन के समय किया था। जो लोग किसानी आंदोलन के अंदर चले गए वो खालिस्तानी हो गए, बाकी सब ठीक है, बाकी सब ठीक है, बाकी सब देशभक्त है। लेकिन जिसने किसानी आंदोलन के अंदर जाके उसके हक में कोई वीडियो पोस्ट डाल दिया था वो भी आतंकवादी हो गया था। इसी प्रकार से अब ये कर रहे हैं कि जो राम मंदिर के हक में है वो भारतीय है, वह देशभक्त है, बाकी सब देश के दुश्मन है, बाकी सब वो खालिस्तानी है, आतंकवादी है। तुम क्या करते हो? तुम्हारा एक बलात्कारी राम रहीम, उसको तुम हर महीने पेरोल दे देते हो। कौन सी देशभक्ति है? बंदी Sikho को क्यों नहीं रिहा कर रहे? बंदी Sikho ने तुम्हारे कौन सा मंदिर तोड़ा था? जिन्होंने कौम के लिए लड़ाई लड़ी थी, जिन्होंने उसके ऊपर हमला किया था, जिसने श्री दरबार साहिब, हरमंदर साहिब, अकाल तख्त साहिब के ऊपर हमला किया था। तो इस प्रकार की देशभक्ति तुमको चाहिए।